पिछले कुछ दिनों से जगा जगा गड़ी शुत्सव की धूम देखने को मिल रही है। इन दस दिनों के बाद लगभग कल बहुत से लोगों ने बबबा का विसर्जन भी कर दिया है। गड़ी शुत्सव के पहले दिन किसी ने अपने घर में तो किसी ने अपने ऑफिस में दूमधाम के साथ बबबा का स्वागत किया। यहाँ तके कुछ लोगों ने बबबा को विधा भी कर दिया है। सिर्फ आमजन ही नहीं बलकि बॉलिवुट सेलिप्स भी इस जश्न में डूबी हुए दिखाई दे रहे हैं। शारुखान, रनवीर कपूर और कई अन्य सेलिप्रिटी के बाद अब अनन्या पांडे, आदित्य रोई कपूर और श्रधा कपूर ने भी भूशन कुमार के ओफिस जाकर बबबा का आशिरवाद लिया है। यहां से अब श्रधा और अदित्य का एक वीजियो भी काफी तेजी से वाइरल को रहा है, जिसे देखने के बाद फैन्स आशिकी टू स्टार्स को फिर से एक साथ देखने की मांग कर रहे हैं। दरसल अदित्य रोई कपूर बबबा का आशिरवाद लेने के लिए भूशन कपूर के टी सीरीज ओफिस पहुचे हुए थे, इस दोरान श्रधा कपूर को भी वहाँ पर देखा गया। जैसे ही श्रधा और आदित्य ने एक दूसरे को देखा, इसके बाद दोनों स्टार्स एक दूसरे के साथ बात करते हुए गले मिले। इसका वीडियो तीजी से सूशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है, वही श्रधा एथनिक ड्रेस में बेहाद खुबसूरत लग रही है, वही एक्टर शिर्ट और पैंट में नजर आए। आपको बता दे कि आज़िकी टू स्टार्स आदित्य रॉय कपूर, यानिकी राखुल और श्रधा कपूर, यानिकी आरोही के जोडी को फैन से एक बार फिर से साथ में देखने की डिमांड कर रहे हैं। एक यूजर ने कॉमेंट करते हुए लिखा कि हम दूनों को फिर से एक और फिल्म में साथ देखना चाहते हैं। एक अनिय यूजर ने लिखा कि बापा भी चाहते हैं कि वो साथ रहे। वही आपको बता दे कि ड्रीम गर्ल टू एक्ट्रिस अनन्या पांडे और आदित्य रोई कपूर की रूमर्ड गर्लफरेंड भी बुशन कुमार के ऑफिस में बपा का आशिरवात लेने के लिए पहुँची थी। जोरान एक्ट्रिस ने भी एथिनिक लुक अपनाया हुआ था।